हेलो फ्रेंड्स, अब हमारा इंतज़ार हो गया है ख़त्म, हमारी datesheet आ चुकी है। अब इस datesheet को ध्यान में रखते हुए हमें अपनी तैयारी करनी है और आ, परेशान बिल्कुल भी नहीं होना है सबसे पहली बात, क्योंकि बहुत अच्छी datesheet है। पहली चीज़, आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो देखो, ये datesheet जो है वो दो शिफ्ट में आपके एग्ज़ाम होंगे, एक मॉर्निंग शिफ्ट है और एक इवनिंग शिफ्ट है। जो मॉर्निंग शिफ्ट है उसमें आपको एक आपका जो एग्ज़ाम है वो सुबह साढ़े दस बजे से लेके वन थर्टी तक होने वाला है, और जो इवनिंग शिफ्ट है मतलब सेकंड शिफ्ट है, उसका जो एग्ज़ाम होगा वो आपका टू थर्टी से लेके फाइव थर्टी तक होगा। तो आप लोग यहाँ से देख लीजिए, जो फर्स्ट एग्ज़ाम है वो इंग्लिश का है, उसके बाद जो कि चार तारीख को है, पाँच तारीख की अगर बात करें तो मॉर्निंग शिफ्ट की बात करें, इवनिंग में अभी कोई एग्ज़ाम नहीं है। टैक्सेशन और म्यूज़िक, वोकल और इससे रिलेटेड अगर किसी के पास ये सब्जेक्ट्स हैं तो वो यहाँ से देख सकते हैं। <clears throat> उसके बाद में इवनिंग शिफ्ट में छः तारीख को आपके पास में नेपाली, ऑटो ऑटोमोटिव, इस तरीके का कोई भी इंश्योरेंस, इलेक्ट्रॉनिक टेक्नोलॉजीज, मेडिकल, ये अगर सब्जेक्ट हैं आपके पास में तो आप देख लेना और एग्ज़ाम अपना मिस मत करना, देकर आना। उसके बाद में सैटरडे यानी आठ तारीख की बात करें तो फिजिकल एजुकेशन का एग्ज़ाम है मॉर्निंग शिफ्ट में। जिस बच्चे के पास में है वो अपना एग्ज़ाम देकर आना, वीडियो को सेव कर लेना, डाउनलोड कर लेना ताकि आपको <coughs> याद रहे कि किस दिन आपका एग्ज़ाम है। उसके बाद में नेक्स्ट डे संडे है, फिर बात करते हैं दस तारीख की। दस तारीख को engineering, food production, media, taxation design, textile design और ये अगर किसी के पास सब्जेक्ट्स हैं तो मॉर्निंग शिफ्ट में आपका एग्जाम है दस तारीख को, टेंथ मई को। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट डे ग्यारह तारीख को। ग्यारह तारीख को किसी के पास फैशन स्टडीज है तो आप लोग अपना एग्जाम देकर आ जाना। उसके बाद में भाई हमारे काम से रिलेटेड एक एग्ज़ाम है, वेनसडे से हमारे एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहे हैं। वेनसडे मतलब बारह तारीख से, बारह मई को बिजनेस स्टडीज का एग्ज़ाम है मॉर्निंग शिफ्ट में साढ़े दस बजे से लेके वन थर्टी तक, डेढ़ बजे तक। उसके बाद में वेंसडे के बाद थर्सडे जिसके पास फिजिक्स है वो अपना फिजिक्स का एग्जाम दे देना मॉर्निंग शिफ्ट में। उसके बाद में सैटरडे की अगर बात करें यानी फिफ्टींथ मई, पंद्रह मई की बात करें तो रिटेल, मास मीडिया स्टडीज अगर किसी के पास है तो भाई अपना एग्जाम दे देना। उसके बाद में सैटरडे को ही शाम को, उसी दिन शाम को फिफ्टींथ मई की अगर बात करें तो बहुत सारी लैंग्वेजेस का एग्जाम है, जैसे तमिल का, तेलुगु का, सिंधी का, गुजराती का, ठीक है, उड़ीसा का, ये सब, उड़िया का सॉरी, <laughs> और ये सब एग्जाम जिसके पास भी ये लैंग्वेज हो भाई अपना अपना एग्जाम दे देना। उसके बाद में एक मेन हमारे काम का एग्जाम फिर से है मंडे का, यानी सत्रह मई का अकाउंटेंसी का। इससे पहले बारह मई का एग्जाम है बिजनेस स्टडीज का। तो बारह मई से लेकर सत्रह मई तक का टाइम है हमारे पास में पाँच दिन, मतलब चार दिन समझ लीजिए आप, ठीक है। देन उसके बाद में अठारह तारीख का केमिस्ट्री का एग्जाम है वेंसडे को, यानी उन्नीस तारीख को पॉलिटिकल साइंस जिन बच्चों के पास में है वो अपना एग्जाम दे आना, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट उर्दू या फिर लीगल स्टडीज किसी के पास है तो बीस तारीख का अपना एग्जाम दे देना। उसके बाद में इक्कीस तारीख को मॉर्निंग शिफ्ट में कोई एग्जाम नहीं है, इवनिंग शिफ्ट में एग्जाम है। किसी के पास उर्दू, संस्कृत, कोर ये सब हैं, डिजाइन, आर्ट से रिलेटेड, तो वो अपने एग्जाम दे दें भाई, है ना। हम आगे बढ़ते हैं। सैटरडे को ट्वेंटी सेकेंड मई को आपका एग्जाम है पेंटिंग का, किसी के पास आर्ट है, कॉमर्शियल आर्ट है तो अपना एग्जाम दे देना। उसके बाद मंडे यानी चौबीस मई को बायोलॉजी का एग्जाम है, जिसके पास बायोलॉजी है भाई वो अपना एग्जाम जाकर दे देना। उसके बाद आ जाता है हमारे काम का एक पेपर ट्यूसडे का, यानी पच्चीस मई का। पच्चीस मई का इकोनॉमिक्स का पेपर है फर्स्ट शिफ्ट में, ठीक है। उसके बाद में पच्चीस मई के बाद सत्ताईस मई, छब्बीस मई को कोई पेपर नहीं है, सत्ताईस मई को फ्रेंच का एग्जाम है, किसी के पास फ्रेंच लैंग्वेज है तो वो अपना एग्जाम दे दे। उसके बाद सत्ताईस मई को शाम को इवनिंग शिफ्ट में भी एग्जाम है, तो अगर आपके पास इनमें से कोई भी सब्जेक्ट है तो आप उसका एग्जाम दे आना। जैसे उसमें कॉस्ट अकाउंटिंग का भी एग्जाम है, अगर किसी के पास कॉस्ट अकाउंटिंग है तो आपका एग्जाम ट्वेंटी सेवेंथ मई को है। आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी एट्थ मई को, ट्वेंटी एट मई को सोशोलॉजी का एग्जाम है, <clears throat> तो किसी के पास सोशोलॉजी है तो वो अपना एग्जाम दे आना। नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन्थ मई को सुबह की शिफ्ट में यानी मॉर्निंग शिफ्ट में कंप्यूटर साइंस, इंफॉर्मेटिक अगर किसी के पास है, कंप्यूटर साइंस है, इंफॉर्मेशनल टेक्नोलॉजीज है तो वो अपना एग्जाम दे देना। उसके बाद में मंडे यानी थर्टी फर्स्ट मई को, थर्टी फर्स्ट मई को टेन थर्टी से वन थर्टी तक हिंदी का एग्जाम होगा। अगर आपके पास इनमें से जो भी है वो आप एग्जाम दे देना। उसके बाद में फर्स्ट जून को मैथ्स का एग्जाम है, तो जिसके पास मैथ्स है वो अपना एग्जाम देख ले और अपना एग्जाम दे आए। उसके बाद सेकेंड जून को, सेकेंड जून को ज्योग्राफी का एग्जाम है, तो जिसके पास ज्योग्राफी है वो अपना देख ले। उसके बाद थर्ड जून की बात करें तो टूरिज्म का एग्जाम है या फिर वेब एप्लीकेशन, तो जिसके पास ये सब्जेक्ट है वो जाकर देते हैं। उसके बाद फोर्थ जून की बात करें तो पंजाबी, बंगाली, मराठी, ये सारे एग्जाम्स हैं लैंग्वेज के, जापानीज, तो आपके पास इनमें से जो भी लैंग्वेज हो आप उस दिन अपना एग्जाम जाकर दे आना। उसके बाद में नेक्स्ट एग्जाम है साइकोलॉजी का फिफ्थ जून को, पाँच जून को मॉर्निंग शिफ्ट में ही है। उसके बाद मंडे, मंडे यानी सेवन जून, सेवन जून को होम साइंस का एग्जाम है मॉर्निंग शिफ्ट में, जिसके बच्चे के पास होम साइंस हो वो अपना एग्जाम दे देना।
उसके बाद में नेक्स्ट 8 जून की अगर हम बात करें तो नेशनल, नेशनल कैडेट्स कॉर्प्स का एग्जाम है, मार्केटिंग का एग्जाम है, जिसके पास भी ये सब्जेक्ट हो वो जाकर दे देना, ठीक है। नेक्स्ट है वेंसडे यानी 9 जून का, 9 जून को बैंकिंग का एग्जाम है, योगा का एग्जाम है, कथक डांस, मतलब ये डांस से रिलेटेड है, जिन बच्चों के पास ये सारे सब्जेक्ट हों वो जाकर अपना एग्जाम दे देना। उसके बाद में नेक्स्ट है 10 जून की बात करें तो हिस्ट्री का एग्जाम है, जिस बच्चे के पास हिस्ट्री हो वो अपना 10 जून को एग्जाम दे दे। उसके बाद नेक्स्ट फ्राइडे यानी 11 तारीख को, 11 तारीख को है आपके पास में, जिसके बाद इनमें से कोई भी सब्जेक्ट हो, ब्यूटी, एग्रीकल्चर या लाइब्रेरी, इन्फो साइंस, इनमें से कुछ भी हो अपना एग्जाम दे देना। बस यही है आपकी पूरी datesheet, बढ़िया वाली datesheet आई है, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी 1% भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अपने नोट्स बनाना स्टार्ट करो, टेलीग्राम पे आ जाओ, वहाँ मैं बहुत सारे नोट्स देती रहती हूँ। और बस ऑल द बेस्ट। देखो वही नीचे भी कुछ नहीं लिखा हुआ है, बस यही है कि आपके दो शिफ्ट जो मैंने आपको ऊपर बताया था कि एक शिफ्ट है मॉर्निंग और एक, अ, सेकंड शिफ्ट यानी इवनिंग शिफ्ट, ठीक है। चलो bye bye, all the best. कोई भी, मैं अगेन बोल रही हूँ, कोई भी प्रॉब्लम हो आप मुझे बता सकते हो आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है और हम उसको डिस्कस कर लेंगे। Bye bye, thank you so much.